हेलो स्टूडेंट्स, इस ऑनलाइन क्लासेज में आपका फिर से हम स्वागत करते हैं। स्टूडेंट्स, आज का हमारा वीडियो बारहवीं कक्षा में पढ़ने वाले विद्यार्थियों के लिए उनके प्रोज फ्लेमिंगो का पहला पार्ट द लास्ट लेसन से संबंधित है, जिसके लेखक आप जैसा कि देख रहे होंगे अल्फांस डाउडेट हैं। स्टूडेंट्स, ये स्टोरी फ्रांस और पर्सिया के युद्ध जो 1870 और इकहत्तर में हुआ था पर आधारित है। यह थोड़ा सा साइड स्टोरी आपको दिखाई पड़ेगा। इसमें लेखक ने दिखाया है कि इस युद्ध में फ्रांस अपने दो जिलों को हार गया, जिनका नाम था अल्सास और लारेन। इन जिलों को हारने के पश्चात बर्लिन से यहाँ फ्रांस भाषा पढ़ाने पर रोक लगा दी गई और वहाँ अब केवल जर्मनी भाषा पढ़ाई जाएगी और ऐसी अवस्था में अब फ्रांसीसी शिक्षकों की कोई आवश्यकता ही नहीं रह गई थी और उन्हें छुट्टी दे दिया गया था। इस पाठ में एक फ्रांसीसी शिक्षक जिनका नाम मिस्टर हैमेल है, उनके द्वारा दिया गया अंतिम फ्रेंच लेसन का डिस्क्रिप्शन इस पाठ में दिया गया है। लेखक ने बहुत ही सुंदर शब्दों में इस पाठ को बताया है। तो आइए देखते हैं द लास्ट लेसन की शुरुआत। एक छोटे से बालक फ्रेंच के माध्यम से हो रही है। छोटा सा बच्चा है फ्रेंच, जो बिल्कुल छोटी कक्षाओं में पढ़ने वाला विद्यार्थी है, वो अपने विद्यालय की तरफ यात्रा शुरू कर रहा है। आइए देखते हैं हम लोग गौर से। I started for school very late that morning and was in great dread of scolding, especially because M. Hamel had said that he would question us on participle, and I did not know the first word about them. Little Franz जो छोटा बालक है वो कह रहा है, I started for school very late that morning, उस सुबह मैं बहुत देर से विद्यालय के लिए निकला, and was in great dread of scolding, और बहुत बड़े डर में था, डांट खाने के डर में था, स्पेशली बिकॉज विशेष रूप से क्योंकि M Hamel had said that, क्योंकि जो उनके शिक्षक थे मिस्टर हैमेल, उन्होंने कहा था कि he would question us on participles, कि वह बच्चों से पार्टिसिपल पर प्रश्न पूछेंगे। And I did not know the first word about them, और मैं पार्टिसिपल का एक भी शब्द नहीं जानता था। फॉर ए मोमेंट, एक पल के लिए, I thought of running away, एक पल के लिए मैंने भाग जाने का फैसला किया या निश्चय किया, विचार किया। And spending the day out of the doors, और दिन को बाहर कहीं व्यतीत करने का विचार किया। It was so warm so bright, बहुत ही गर्म दिन था, बहुत ही चमकदार दिन था। The birds were chirping at the edge of the woods, पक्षी जंगल के छोर पर चहचहा रहे थे। And the and in the open field back of the sawmill, और आरा मशीन के पीछे खुली खुले मैदान में पर्सियन सोल्जर्स वर ड्रिलिंग, जो पर्सियन सैनिक थे जिसने फ्रांस के दोनों जिलों को जीता था, उस राज्य के सैनिक अब ड्रिल कर रहे थे, यानी सैनिक अभ्यास कर रहे थे। It was all much more tempting, यह सब कुछ बहुत मनमोहक था। Than the rule for participles, participles के नियमों की अपेक्षा यह बहुत ही रुचकर था, बड़ा मनमोहक था। But I had the strength to resist, लेकिन मेरे पास शक्ति थी स्वयं को रोकने की। And hurried up to school, और मैं जल्दी जल्दी स्कूल के लिए गया। When I passed the town hall, जब मैं टाउन हॉल से गुजरा, there was a crowd in front of the bulletin board, तो वहाँ पर सूचना पट के सामने बहुत बड़ी भीड़ जमा थी। For the last two years all our bad news had come from there, पिछले दो सालों से हमारे सारे बुरे समाचार यहीं से हम लोगों को मिला करते थे। द लास्ट बैटल्स, हारे हुए युद्ध के समाचार, द ड्राफ्ट रिक्रूटमेंट अर्थात जो भर्तियां होती हैं उसके समाचार, सैनिक भर्ती के समाचार कह लीजिए। The orders of the commanding officers, अधिकारियों के आदेश। And I thought to myself, और तब मैंने अपने आप से सोचा, विदाउट स्टॉपिंग, बिना रुके हुए मैंने सोचा, what can be the matter now, कि अब कौन सी बात हो सकती है कि लोग यहाँ पर भीड़ लगाए हुए हैं, आखिर आज क्या हो गया है, आज कौन सा समाचार इस बुलेटिन बोर्ड पर छपा है जिसके कारण लोग यहाँ भीड़ लगाए हुए हैं। आइए अगले पेज की तरफ बढ़ते हैं। Then as I hurried by as fast as I could go, और तब मैं इतना तेज़ दौड़ा जितना मैं दौड़ सकता था। थोड़ा सा मैं पेज बड़ा कर दूँ बच्चों।
Then as I hurried by as fast as I could go, और तब मैं इतना तेज़ जल्दी जल्दी गया जितना तेज़ मैं जा सकता था। The blacksmith Water who was there, वहाँ पर एक लोहार जिनका नाम वाटर था, with his apprentice reading the bulletin, वह अपने एक प्रशिक्षु के साथ सूचना पढ़ रहे थे। कॉल्ड आफ्टर मी, उन्होंने मुझे बुलाया यह कह करके, don't go so fast Bub, Bub इतने जल्दी जल्दी मत जाओ, you will get to your school in plenty of time, school पहुंचने के लिए तुम्हारे पास बहुत सारा समय है, बहुत जल्दबाजी करने की कोई आवश्यकता नहीं है। I thought he was making fun of me, मुझे लगा, मैंने सोचा कि वो मेरा मजाक उड़ा रहा है। And reached M Hamel's little garden all about all out of breath, और मैं यम हैमल जी के छोटे से बगीचे में एक ही सांस में पहुंच गया। अर्थात लेखक को लगा कि ये लोहार मेरा मजाक उड़ा रहा है, इसलिए उसे और स्कूल जाने की जल्दी हो गई और एक ही सांस में अपने विद्यालय के बगीचे में पहुंच गया। Usually when school began there was a great bustle, आमतौर से जब विद्यालय शुरू होता था वहाँ पर बहुत शोरगुल होता था। Which could be heard out in the street, जिसको गलियों में ही सुना जा सकता था। The opening and closing of desk, desk के खोलने और बंद करने की आवाज़। लेसन्स रिपीटेड इन यूनिसन, पाठों को एक स्वर में दोहराए जाने की आवाज़। वेरी लाउड, बहुत तेज आवाज़। With our hands over our ear to understand better, और अपने हाथों को अपने कानों पर रख कर समझने की कोशिश करते हुए, यानी जब आवाज़ तेज होती थी बच्चों के, बच्चों के स्वर की, तो लोग जो बच्चे थे अपने कानों को अपने अंगुलियों से कवर कर लेते थे कि ज़्यादा तेज़ ना सुनाई दे और पाठ को बढ़िया से समझा जा सके। And the teacher's great ruler, और क्या सुनाई देता था? शिक्षक के उस विशाल छड़ी रैपिंग ऑन द टेबल, जिसको मेज पर थपथपाते थे, वह भी सुना जा सकता था। But now it was also still, लेकिन अब सब कुछ बड़ा शांत था। I had continued on the commotion to get to my desk without being seen. लेखक कह रहा है, या लिटिल फ्रेंच जो बालक है कह रहा है I had counted on the commotion, मैंने इस भीड़ का फ़ायदा उठाना चाहा, या वह इस भीड़ का उठाना फ़ायदा, फ़ायदा उठाना चाहता था, to get to my desk, अपने डेस्क पर पहुँचने के लिए, विदाउट बीइंग सीन, बिना दिखाई दिए मैं अपने बेंच पर पहुँचना चाहता था। बट ऑफ कोर्स, लेकिन वास्तव में, that day everything had to be as quiet as Sunday morning, लेकिन उस दिन तो इतना शांत था जितना कि रविवार की सुबह हुआ करता था। थ्रो द विंडो, खिड़की में से, आई सा माई क्लासमेट्स, मैंने अपने सहपाठियों को देखा, ऑलरेडी इन देयर प्लेसेस, पहले से ही अपने स्थान पर जमे हुए थे। And M Hamel walking up and down with his terrible iron ruler under his arm, और मैंने अपने शिक्षक एम हैमेल को देखा जो अपने बाहों के नीचे अपने उस भयानक लोहे की छड़ी को लेकर इधर उधर चाल कदमी कर रहे थे। I had to open the door, मुझे दरवाज़ा खोलना पड़ा, and go in before everybody, और सबके सामने मुझे जाना पड़ा। You can imagine, आप कल्पना कर सकते हैं, how blushed, how I blushed and how frightened I was, कि मैं कितना शर्माया था, मैं कितना डर गया था, आप इसका अंदाज़ा लगा सकते हैं। बट नथिंग हैपेंड, लेकिन कुछ खास घटित नहीं हुआ। M Hamel saw me, mister Hamel ने मुझे देखा, एंड सेड वेरी काइंडली, और बड़े प्यार से कहा, go to your place quickly little Franz, छोटे फ्रेंज तुम अपनी जगह पर जाकर बैठ जाओ। We were beginning without you, हम लोग तुम्हारे बिना ही क्लास शुरू करने वाले थे या क्लास शुरू करने जा रहे थे। I jumped over the bench. अब देखिए, लेखक को लगा था कि आज मुझे डांट पड़ेगी, लेकिन ऐसा कुछ हुआ नहीं, उसके आशा के बिल्कुल विपरीत यहाँ हो रहा है। शिक्षक कह रहे हैं कि जाओ अपनी सीट पर बैठ जाओ, और ये बहुत खुशी खुशी कह रहा है कि I jumped over the bench, मैं बेंच पर कूद पड़ा, and sat down at my desk, और अपने डेस्क पर जाकर के बैठ गया। Not till then, तब तक नहीं, when I had got a little over my fright did I see that our teacher had on this beautiful green coat. Not till then, तब तक तो नहीं, when I had got a little over my fright, अपने डर पर मैं तब तक विजय तो नहीं पाया था। Did I see that, तभी मैंने देखा कि our teacher had on his beautiful green coat, कि हमारे शिक्षक महोदय खूबसूरत, अपना खूबसूरत हरे रंग का कोट धारण किए हुए थे। His frilled, उनका झालरदार, अब झालरदार क्या है जरा आगे देखते हैं।
His frilled shirt and the little black silk cap. लेकर बालक ने क्या देखा कि उनका झालरदार कमीज, उनका छोटा सा काले रंग का सिल्क की टोपी, ऑल एम्ब्रॉयडर्ड, जो बिल्कुल पूरा का पूरा कढ़ाई किया हुआ था, दैट ही नेवर ओर, जिसको कभी नहीं पहनते थे, except on inspection and prize days, सिवाय निरीक्षण या पुरस्कार वाले दिनों के सिवाय वह उसे कभी नहीं पहना करते थे, लेकिन आज वो विशेष प्रकार का वस्त्र धारण करके विद्यालय आए हुए हैं। Besides the whole school seemed so strange, इसके अतिरिक्त पूरा विद्यालय बहुत विचित्र प्रतीत हो रहा था एंड सोलेम, बड़ा गंभीर प्रतीत हो रहा था। But the thing that surprised me most, लेकिन जिस चीज़ ने मुझे सबसे ज़्यादा चकित किया, वाज टू सी, यह देखना, ऑन द बैक बेंचेज, उस पीछे वाले बेंचों पर, दैट वेर ऑलवेज एम्प्टी, जो हमेशा खाली रहते थे, the village people sitting quietly like ourselves. हमने देखा क्या कि गांव के लोग बड़े शांति से बैठे हुए थे हम लोगों की तरह। ओल्ड हाउसर, एक वृद्ध हाउसर भी आए थे, with his three cornered hat, अपने त्रिभुजाकार, अपने तिकोने टोपी के साथ। द फॉर्मर मेयर, भूतपूर्व जो मेयर थे नगर के, वो भी आए थे। द फॉर्मर पोस्ट मास्टर, भूतपूर्व डाकपाल भी आए थे। एंड सेवरल अदर्स बिसाइड्स, और इनके अतिरिक्त ढेर सारे लोग पीछे वाली बेंचों पर बैठे हुए थे। एवरीबडी लुक्ड सैड, हर कोई दुखी दिखाई दे रहा था। And Hauser had brought an old primer, और जो वृद्ध हाउसर थे वो एक पुराना बाल पोथी लाए थे, थम्ड एट द एज, जिसके किनारे अंगूठे लगने से काले हो गए थे। And he had it open on his knees with his great spectacles lying across the pages. उन्होंने इस बाल पोथी को, बाल पोथी समझ रहे होंगे, छोटे बच्चों को पढ़ाई जाने वाली जो किताब होती है इसमें ककहरा सिखाया जाता है, उनको अल्फ़ाबेट वर्णमाला की जानकारी दी जाती है, उसी को आप बाल पोथी कह सकते हैं। तो वह पुराना बाल पोथी लाए थे जिसको वह अपने घुटनों पर रखे थे खोलकर, और उसी पेज के ऊपर उनका एक चश्मा भी रखा हुआ था। While I was wondering about it all, जब मैं इन सब के बारे में आश्चर्य कर ही रहा था, M Hamel mounted his chair, तो मिस्टर हैमेल अपनी कुर्सी पर सवार हुए, यानी बैठे, and in the same grave and gentle tone, और उसी गंभीर और सज्जन वाणी में Which he had used to me, जिस प्रकार का वाणी उन्होंने मेरे प्रति प्रयोग किया था। सेड बोले, क्या बोले? My children, मेरे बच्चों, this is the last lesson I shall give you, यह मेरा आखिरी पाठ है जो मैं तुम्हें पढ़ाऊंगा। The order has come from Berlin to teach only German in the schools of Alsace and Lorraine. Berlin से आदेश आ चुका है अल्सास और लारेन में केवल जर्मनी भाषा सिखाने के लिए बर्लिन से आदेश आ चुका है। The new master comes tomorrow, जो नए शिक्षक हैं वो कल आ जाएंगे। This is your last French lesson, यह तुम्हारा अंतिम फ्रांसीसी पाठ है। I want you be very attentive, और मैं चाहता हूँ कि तुम सभी लोग बड़े ध्यानमग्न हो जाओ, बहुत ही गंभीर हो जाओ, कम से कम आज तो बढ़िया से पढ़ लीजिए। What a thunderclap these words were to me, ये शब्द मेरे लिए बिजली की गड़गड़ाहट के समान थे। ओ the wretches, ओ वो दुष्ट। Why that was what they had put up the town hall, लगता है यही वो बात थी जिसको उन्होंने टाउन हॉल के बुलेटिन बोर्ड पर लगाया हुआ था। यानी लेखक कह रहा है कि वो छोटा बच्चा अब समझ गया था कि बुलेटिन बोर्ड पर जो भीड़ लगी थी वो शायद इसी बात की सूचना थी कि अब फ्रांस के दो जिलों में केवल जर्मन पढ़ाया जाएगा और यहाँ की मदर लैंग्वेज जो फ्रांसीसी थी, फ्रेंच थी, उसका अब अध्यापन कार्य नहीं किया जाएगा। My last French lesson, why, मेरा अंतिम फ्रेंच पाठ क्यों? I hardly knew how to write, और मैं मुश्किल से अभी लिखना जानता हूँ। I should never learn any more, मैंने I should never learn any more, मैंने कभी, मैं अब इसे कभी सीख नहीं पाऊँगा। I must stop there, मुझे तो यहीं रुक जाना पड़ेगा। Then तब क्या होगा? Oh how sorry I was for not learning my lessons, ओह मैं बड़ा दुखी हूँ या मैं बड़ा दुखी हुआ अपने इस पाठों को ना याद करने के लिए। For seeking birds eggs or going sliding on the Saar, Saar नदी पर सरकने के लिए अथवा चिड़ियों के अंडों को पकड़ने के लिए मैं जिन पाठों को मिस किया करता था, अब मुझे बड़ा दुख हो रहा है कि मुझे ऐसा नहीं करना था। My books, ये मेरी किताबें, that had seemed such a nuisance a while ago, कुछ समय पहले मेरी किताबें जो बकवास प्रतीत होती थी, सो हैवी टू कैरी, जिनको ले जाना बड़ा भारी प्रतीत होता था। माई ग्रामर, मेरा व्याकरण की किताब, and my history of saint, और मेरे संतों के इतिहास की किताब, वेर ओल्ड फ्रेंड्स now, अब ये मेरे पुराने मित्र हो चुके थे, that I could not give up, जिनको मैं त्याग नहीं सकता था। एंड एम हैमिल टू, और एम हैमिल भी, The idea that he was going away, इस विचार से कि वह अब चले जा रहे हैं, that I should never see him again, कि मैं उनको फिर कभी नहीं देख पाऊँगा, made me forget all about his ruler, मुझे उनके उस छड़ी के बारे में भूलने के लिए मुझे मजबूर कर दिया। And how cranky he was, और कितने सख्त थे वह, कितने बदमिजाज थे, ये सब कुछ मैं भूल चुका था। अब मुझे अब अपने शिक्षक के प्रति भी एक प्रकार का प्रेम उमड़ रहा था। पुअर मैन, बेचारा आदमी, यहाँ शिक्षक को कहा गया है, बेचारे M Hamel. I was in honour of this last lesson, I was in honour of this last lesson that he had put on his fine Sunday clothes. It was, sorry, poor man, बेचारे आदमी, it was in honour of this last lesson, इस अंतिम पाठ के प्रति सम्मान ही था कि he had put on his fine Sunday clothes, कि उन्होंने अपने सुंदर रविवार को पहने जाने वाला कपड़ा पहनकर आ जाए थे। And how and now I understood, और अब मैं समझ गया था, why the old man of the village were sitting there in the back of the room. अब मैं समझ गया था कि वह गांव के वृद्ध लोग कमरे के पीछे क्यों बैठे हुए थे। It was because they were sorry too, ऐसा इसलिए था क्योंकि वो भी बहुत दुखी थे। That they had not gone to school more, क्योंकि वो भी बहुत ज़्यादा स्कूल नहीं गए थे। It was their way of thanking our master for his forty years of faithful service. यह है हमारे इस शिक्षक के चालीस साल के वफादारी से भरी हुई सेवा के प्रति धन्यवाद देने का इनका एक तरीका था। And of showing their respect for the country, और अपने देश के प्रति सम्मान दिखाने का यह उनका एक तरीका था। That was theirs no more, जो अब उनका नहीं है। कहने का तात्पर्य है, लेखक बताना चाहते हैं कि ये ग्रामीण लोग अब अपने शिक्षक को अंतिम विदाई देने के लिए आए हैं और अपने देश को सम्मान देने के लिए यहाँ इकट्ठा हुए थे। एक्चुअली जो अब उनका नहीं था, क्योंकि फ्रांस अब हार चुका है अपने दो जिलों को और इस पर अब पर्सिया का कब्जा हो चुका है। While I was thinking all of all this, जब मैं ये सब कुछ सोच ही रहा था, I heard my name called, तो मैंने अपना नाम बुलाते हुए सुना। It was my turn to recite, अब उच्चारण करने की मेरी बारी थी, अर्थात अब मैं मुझसे पूछा जा रहा था, जो होमवर्क दिया गया था उसको सुनाने के लिए। What would I not have given to be able to say that dreadful rule for the participle all through very loud and clear and without one mistake. ये कह रहे हैं पार्टिसिपल के कठोर नियम बिल्कुल मैं नहीं समझ पाया था और मैं उनको जोर से और स्पष्ट से बिना किसी गलती के सुना पाने में बिल्कुल असमर्थ था, एकदम टोटली असमर्थ हो गए। But I got mixed up on the first word and stood there, लेकिन मैं अपने पहले ही शब्द पर मैं उलझ गया। एंड स्टूड देयर, और मैं वहाँ खड़ा हो गया। Holding on to my desk, अपने डेस्क को पकड़ करके। माई हार्ट बीटिंग, मेरा हृदय अब धड़क रहा था। And not daring to look up, और ऊपर देखने की मेरी हिम्मत नहीं हो रही थी। I heard M Hamel say to me, मैंने सुना एम हैमल को यह कहते हुए, I will not scold you little French, छोटे फ्रेंच मैं तुमको आज डांटूँगा नहीं। You must feel bad enough, तुम वैसे भी बहुत ज़्यादा गंदा महसूस कर रहे हो। सी हाउ इट इज़, देखो कैसा है सब कुछ हो गया। Every day we have said to our self, हर रोज़ हम लोग अपने आप से ही कहते थे, वाह I have plenty of time, हमारे पास तो बहुत सारा समय है। I will learn it tomorrow, मैं इसे कल सीखूंगा। एंड नाउ यू सी, और अब तुम देख रहे हो, where we have come out, कि हम लोग कहाँ पहुँच गए हैं। Ah that is the great trouble with Alsace, यही तो अल्सास के साथ बड़े दुख की बात है। She puts off learning till tomorrow, यह सीखने का काम कल पर टाला करती है। Now those fellows out there will have the right to say to you, अब वह लोग तुमसे पूछने के अधिकारी होंगे, हाउ इज इट, कि यह कैसे हो गया। You pretend to be Frenchman, तुम फ्रांसीसी होने का दावा करते हो या प्रिटेंड बहाना करते हो। And yet you can neither speak nor write your own language, और तुम अपनी ही भाषा ना तो लिख सकते हो ना बोल सकते हो। But you are not the rest poor little French, लेकिन छोटे फ्रेंच तुम अकेले दुख, तुम अकेले जिम्मेदार नहीं हो, तुम अकेले बेकार नहीं हो। We have all a great deal to reproach our self with, हम सभी इस बर्बादी के लिए कहीं ना कहीं जिम्मेदार हैं। Your parents were not anxious enough to have you learn, तुम्हारे माता पिता खुद उत्सुक नहीं है कि तुम लोग सीखो। They prefer to put you to work on a farm or at the mills, वह प्राथमिकता देते हैं कि तुम मिलों में काम करो और खेतों में काम करो। So as to have a little more money, ताकि तुम कुछ धन कमा सको। एंड I, और मैं भी, I have been a blame also, I have been to blame also, मुझ पर भी दोष लगाया जाना चाहिए। Have I not often sent you to water my flowers, क्या मैंने तुम लोगों को अपने फूलों को सींचने के लिए अक्सर नहीं कहा है? Instead of learning your lessons, तुम्हारा पाठ सिखाने की अपेक्षा क्या मैंने तुमको अपने फुलवारी को सींचने के लिए नहीं कहा है? And when I wanted to go fishing did I not just give you holiday, और जब मैं कभी फिशिंग के लिए जाया करता था क्या मैं तुम लोगों को छुट्टी नहीं दिया करता था? Then from one thing to another, और तब एक चीज़ से दूसरी चीज़ की तरफ, M Hamel went on to talk of the French language. तब इसके बाद एम हैमेल एक तरफ से दूसरे, एक पहलू से दूसरे पहलू की तरफ फ्रेंच भाषा के बारे में खूब चर्चा किए। Saying that it was the most beautiful language, यह कहते हुए कि संसार की सबसे खूबसूरत भाषा है। इन द वर्ल्ड, यह संसार की सबसे खूबसूरत भाषा है। The clearest, the most logical, सबसे स्पष्ट, सबसे ज़्यादा तार्किक। That we must guard it among us, we must guard it, और हमें इसकी रक्षा करनी चाहिए, एमंग अस अपने बीच। I never forget it, और कभी इसको भूलना नहीं चाहिए। Because when people are enslaved, क्योंकि जब कोई देश गुलाम हो जाता है, as long as they hold fast to their language, और जब तक वो अपने भाषा के पकड़ में बने रहते हैं, इट इज़ एज, तो यह ऐसा ही होता है, as if they had the key to their prison, कि जैसे उनके पास अपने जेल की चाबी हो। Then he opened a grammar and read us our lesson, तब उन्होंने व्याकरण की किताब खोला और हमारा पाठ पढ़ाया। I was amazed to see, मुझे यह देख करके बड़ा आश्चर्य हो रहा था, how well I understood it, कि मैं कितना अच्छा इसको समझ गया आज। All he said seemed so easy, so easy, जो कुछ उन्होंने कहा वो बड़ा आसान मुझे प्रतीत हो रहा था। आई थिंक टू, मैंने सोचा कि I had never listened so carefully, कि मैंने कभी इतने सावधानीपूर्वक नहीं सुना था। And that he had never explained everything with so much patience, और इन्होंने कभी भी इतने ज़्यादा धैर्य के साथ हर चीज़ों की व्याख्या भी नहीं किया था। Everything with so much patience. It seemed almost as if the poor man wanted to give us all he knew. ऐसा लगता था जैसे कि यह बेचारा शिक्षक अपना सब कुछ जितना वो जानता था हम लोगों को दे देना चाहता था अपने जाने से पहले। And to put it all into our heads in one stroke, और सब कुछ हमारे दिमाग में एक ही झटके में, एक ही प्रहार में प्रवेश करा देना चाहता था। After the grammar we had lesson in writing. व्याकरण के बाद हम लोगों का लिखने का पाठ आया। That day M Hamel had new copies for us. उस दिन एम हैमल एक नई कॉपी लेकर के आए थे हम लोगों के लिए। Written in a beautiful round hand, France Alsace, Fran France Alsace. उस छोटे से कागज़ पर लिखा हुआ था France Alsace, France Alsace. They looked like little flags. और ये जो पन्ने थे ये छोटे छोटे झंडे की तरह दिखाई दे रहे थे। Floating everywhere in the school room, school के कमरे में हर जगह तैरते हुए दिखाई दे रहे थे। Hung from the rod at the top of our desk, हमारे डेस्क के चोटी के ऊपर एक क्षण से बंधे हुए थे। रॉड मने क्षण होता जानते हैं हम लोग। You ought to have seen how everyone set to work. You ought have to seen, आपको जान जाना चाहिए। How everyone set to work, हर कोई काम में कैसे लग गया था। And how quiet it was, और कितना शांत ये था सब कुछ। The only sound was the scratching of the pens over the paper. एकमात्र जो आवाज़ थी वो कागज़ के ऊपर कलमों के खुरचने की आवाज़ थी, रगड़ने की आवाज़ थी। वंस सम बीटल्स फ्लीवन, एक बार कुछ भंवरे अंदर की तरफ उड़ करके आए। But nobody paid any attention to them, लेकिन किसी ने उन पर कोई ध्यान नहीं दिया। Not even the littlest ones, यहाँ तक कि सबसे छोटा बच्चा भी उनकी तरफ ध्यान नहीं दिया। Who worked right on tracing their fish book fish hook, जो अपने मछली के कांटे को बनाने में ज़्यादा व्यस्त था। As if that was French too, ऐसे लगता था जैसे वो भी फ्रेंच हो। ऑन द रूफ, छत पर, on the roof the pigeons cooed very low, छत पर कबूतर बहुत धीरे धीरे आवाज़ में कूक रहे थे। And I thought to myself, और मैंने अपने आप से सोचा, will they make them sing in German even the pigeons, कि क्या ये लोग कबूतरों को भी जर्मनी में गाना सिखाएंगे।
Whenever I looked up from my writing, और जब कभी मैं अपने लेख से ऊपर की तरफ देखता था, I saw M Hamel sitting motionless in his chair, तो मैं देखता था एम हैमेल अपने कुर्सी पर गतिहीन बैठे थे। And gazing first at one thing then at another, और तब वह किसी एक वस्तु को निहारते थे, फिर दूसरी वस्तु को निहारते थे। एज if मानो कि he wanted to fix in his mind just how everything looked in that little school room. ऐसे लगता था जैसे वो चाहते थे कि हर वस्तु को अपने दिमाग में सेट कर लिया जाए जो उस छोटे से स्कूल के कमरे में दिखाई देता था। Fancy for forty years he had been where in the same place. पिछले चालीस सालों से वो इसी जगह पर थे। With his garden outside the window, खिड़की के बाहर उनका बगीचा था। And his class in front of him, और उनके सामने उनका क्लास हुआ करता था, यानी उनका कक्षा हुआ करता था। जस्ट लाइक that, लगभग इसी तरह से। Only the desk and benches had been worn smooth, केवल बेंच और डेस्क थोड़ा सा घिस करके पुराने हो गए थे, चिकने हो गए थे कह लीजिए। The walnut trees in the garden were taller, जो बगीचे में अखरोट के पेड़ थे वो बड़े हो गए थे। And the hop vine that he had planted himself, और उस एक जो लता एक प्रकार की थी जिसको उन्होंने स्थापित किया था, लगाया था, वह अब टेढ़ी मेढ़ी हो गई थी। About the windows to the roof, खिड़की से लिपटते हुए छत की ओर पहुँच गई थी। How it must have broken his heart to leave it it all, सब कुछ छोड़ते समय कैसे उनका दिल टूटा होगा। पुअर मैन, बेचारा आदमी, to hear his sister moving about in the room above, अपने ऊपरी कमरे पर उन्होंने अपनी बहन को चलते हुए सुना। पैकिंग देयर ट्रंक्स, जो अपने सामान को बांध रही थी। For they must leave the country next day, क्योंकि उन्हें अगले दिन देश से विदा होना था, देश को छोड़ देना था। But he had the courage to hear every lesson to the very last, लेकिन उनके पास हिम्मत थी प्रत्येक पाठ को अंतिम समय तक पढ़ाने की। आफ्टर द राइटिंग, लिखने के बाद, यानी लेखन वाला काम करने के बाद, we had lesson in history, इतिहास में हम लोगों को एक पाठ पढ़ाना था। And then the babies chanted their ba be B बो बू, और तब बच्चों ने अपने इस वर्णमाला का उच्चारण किया, बा बा बे बी बो बू। Down there at the back of the room, कमरे के पीछे, कमरे में जो पीछे की तरफ old Hauser had put his spectacles, जो बूढ़े हाउसर अपना चश्मा पहने हुए थे, holding his primer in both hands, अपने बाल पोथी को अपने दोनों हाथों में पकड़े हुए थे। Spelled the letters with them, उनके साथ हुए अक्षरों को वो भी उच्चारण कर रहे थे। You could see that he too was crying, आप देख सकते थे कि वह भी चिल्ला रहे थे। His voice trembled with emotion, उनकी आवाज़ भावना के साथ कांप रही थी। And it was so funny to hear him that we all wanted to laugh and cry. It was so funny to hear him, और उनको सुनना इतना मजाकिया था कि we all wanted to laugh and cry, कि हम सभी लोग हंसना भी चाहते थे और रोना भी चाहते थे बच्चों। All how well I remember, वाह how well I remember it that last lesson. ये अंतिम पार्ट मुझे कितना बढ़िया से याद है जिसको मैं बता नहीं सकता। All at once the church clock struck twelve, तभी अचानक गिरजाघर की घंटी ने बारह बजा दिए। देन द एंजल्स, तभी एंजल्स जो वहाँ के पादरी लोग, पुजारी लोग हुआ करते थे, वो भी तैयार हो गए। एट द सेम मोमेंट, उसी पल, the trumpets of the Persian returning from drill, जो अभ्यास से लौटते हुए पर्सियन की आवाज़ तुरही सुनाई देने लगी। ट्रम्पेट माने एक प्रकार का वाद्य यंत्र होता है बच्चों, तुरही। साउंडेड अंडर आवर विंडोज, हमारे खिड़की के नीचे से आवाज़ें सुनाई दे रही थी। यम हाइमेल स्टूड अप, यम हाइमेल खड़े हो गए। वेरी पैल, बहुत पीले दिखाई दे रहे थे। इन हिज चेयर, अपनी कुर्सी में। I never saw him look so tall, मैंने उनको कभी इतना दुखी नहीं देखा था। माय फ्रेंड्स सेड ही, मेरे दोस्तों, उन्होंने कहा, I I, but nothing but something choked him, इतना ही कहे आई आई, मैं मैं, लेकिन कुछ चीज़ उनके गले को अवरुद्ध कर दिया। He could not go out go on, वह कुछ और आगे नहीं कह सके। Then he turned to the black board, और तब वो ब्लैक बोर्ड की ओर मुड़े। Took a piece of chalk, चाक का एक टुकड़ा लिए। And bearing on with all his might, और अपने पूरे शक्ति के साथ he wrote as large as he could, उन्होंने बहुत बड़ा बड़ा लिखा जितना बड़ा लिख सकते थे। वाइव फ्रांस का मतलब होता है फ्रांस जिंदाबाद। उन्होंने लिखा फ्रांस जिंदाबाद। Then he stopped and leaned his head against the wall, और तब वो रुक गए और उन्होंने अपने सिर को दीवार से लगाया। एंड विदाउट ए वर्ड, और बिना कोई आवाज़ किए, he made a gesture to us with his hand, अपने हाथों से उन्होंने एक भाव भंगिमा हमारे सामने हम लोगों के समक्ष प्रस्तुत किया। स्कूल इज डिसमिस्ड, कि स्कूल ख़त्म हो गया है। यू मे गो, तुम लोग जा सकते हो। उन्होंने इशारों इशारों से ही कहा कि अब विद्यालय ख़त्म हो गया है और आप लोग अब जा सकते हैं। तो स्टूडेंट्स, आई होप आप लोग इस पार्ट को बहुत बढ़िया से समझे होंगे। अगले वीडियो में हम इसका प्रश्नोत्तर, शॉर्ट क्वेश्चन और लॉन्ग क्वेश्चन लेकर के आपके सामने हाजिर होंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।